Hi guys, welcome back to my YouTube channel. जी हाँ गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा हेयर कट शेयर करने वाली हूँ जिससे आपके बाल छोटे भी नहीं होंगे, आपका बालों का लेंथ थोड़ा सा भी कम नहीं होगा, लेकिन आपका बालों का जो स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा। अभी हम जान लेते हैं कि हम कैसे समझेंगे कि हमारे बाल स्प्लिट एंड है या फिर नहीं। अगर आप देख रहे हो कि आपके बालों का जो लेंथ है उसके एकदम आखिर में जाने के बाद जो बाल है वो बिल्कुल दो हिस्सों में बढ़ चुका है, जिसे दो मुहे बाल भी कहा जाता है। अगर ऐसा आपके बालों के साथ हो चुका है तो इसे ही स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम कहते हैं। ये प्रॉब्लम हर एक बाल के साथ होता है। अगर आपके बाल थोड़ा सा छोटे हैं तो थोड़ा सा कम होता है, और जब हमारे बाल लंबे होना चालू हो जाता है तब ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होता है। लेकिन लंबे बाल किसको नहीं पसंद है? हर एक लड़की का ड्रीम होता है लॉन्ग हेयर, लेकिन जब भी हमारे बाल लंबे होना चालू हो जाता है तभी हो जाता है स्प्लिट एंड। इस दौरान वो जो हिस्सा है उसे काटना पड़ता है, नहीं तो हमारे बाल लंबे होना बंद हो जाते हैं। लेकिन अगर आपका लॉन्ग हेयर ड्रीम है तो अगर आप कट करोगे तो कभी भी वो लंबे नहीं होंगे, क्योंकि लंबे होने के साथ साथ आपके बालों का स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम चलता ही रहेगा। और जितना बार आप अपने बालों को काटोगे उतना ही फिर से बढ़ेगा और फिर से स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम हो जाएगा, फिर से काटना पड़ेगा, तो बाल लंबे कैसे होंगे? तो ऐसा कोई सॉल्यूशन है कि नहीं कि जिससे हमारे बाल लंबे भी रहे, काटना भी पड़े, लेकिन स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम भी खत्म हो जाए? हाँ, आपने सही सुना है गाइस, काटना पड़ेगा हमें बालों को, लेकिन हमारा जो लेंथ है बालों का वो थोड़ा सा भी कम नहीं होगा। ये कैसे होने वाला है ये जानने के लिए मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा। अगर आप आज मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो ज़्यादा बातें मत करके आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अरे मेरे बालों में तो स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है, अब मेरे बाल लंबे कैसे होंगे? आइडिया, चलो बालों को काट डालते हैं। लेकिन एक मिनट, अगर बाल काट देंगे तो बाल लंबे कैसे होंगे? हमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा बालों का ऐसे सेक्शन ले लीजिए और उसे अच्छे से टैंगल रिमूव कर लीजिए कोंग के मदद से। तो अब हमें इसे अच्छे से ऐसे फोल्ड करते जाना है, बिल्कुल एंड तक हमें फोल्ड करना है। मैं जैसे दिखा रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से हमें फोल्ड करते ही जाना है। बिल्कुल अच्छे से फोल्ड करते हुए लास्ट तक जाना है और बिल्कुल धागे जैसा बना लेना है। और अभी हम बिल्कुल इसी तरह से मैं जैसे दिखाई थी बिल्कुल इसी तरह से हम बैक साइड से फेदर कर लेंगे और जितना भी बाल स्प्लिट एंड से भरपूर है ये सारे बाल निकल जाएंगे। अब हम उसी बालों को ऐसे ऐसे करके साइड से काट कर लेंगे।
आप देख रहे हो कि मैं बस उसी बालों को काट रही हूँ जो भी बाल बाहर निकल चुके हैं और उसमें स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है। मैं बिल्कुल ऐसे बैक साइड से उसे फेदर किया है जिससे सारे बाल बाहर निकल चुके हैं जिसमें स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम है। और ऐसे ही कट करने से हमारे बाल का लेंथ भी ऐसा ही रहेगा। तो मैं फिर से दिखाती हूँ। हम पहले एक सेक्शन लेंगे, इसे अच्छे से कोम करके इसका जो सारे टेंगल्स रिमूव करने के बाद इसे ऐसे फोल्ड करते जाएंगे बिल्कुल आखिर हिस्से तक, और फिर हम बैक साइड से इसे फेदर करेंगे बिल्कुल इसी तरह से। और जितना भी बाल स्प्लिट एंड से भरपूर है वो सारे बाल निकल चुके हैं। अभी हम एक कैंची लेंगे और जो भी बाल निकल चुके हैं उन्हें कट कर लेंगे। ऐसे कट करने से आपके बालों का लेंथ जो है वो बिल्कुल लंबा ही रहेगा और बस स्प्लिट एंड जो हेयर है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। हम बस उन्हें कट कर रहे हैं, पूरे हेयर को नहीं। तो अभी हम लोग बालों को खोल लेते हैं। इसे करने के लिए आपको पेशेंस की ज़रूरत पड़ेगा। तो यही था ये ट्रिक।
ये जो ट्रिक मैंने दिखाया है इसे आप पंद्रह दिन तक ऐसे ही करिए, क्योंकि एक दिन में आपका स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम कभी नहीं जाएगा, क्योंकि थोड़े बाल तो रह ही जाएंगे जिसे आप कट करना भूल जाओगे। तो पंद्रह दिनों के करने के बाद हर एक बाल स्प्लिट एंड से बिल्कुल रिमूव हो जाएगा, आपका स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम पूरा पूरा खत्म हो जाएगा। जितने बारी आप देखोगे कि आपका स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम हो चुका है, फिर से ऐसे ही आप पंद्रह दिन तक करिए, आपका स्प्लिट एंड का प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगा और आपका बाल छोटे भी नहीं होंगे और बढ़ते ही जाएंगे। तो यही था आज का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, आपके लिए हेल्पफुल रहा है, तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और शेयर कर लेना अपने सारे दोस्तों के साथ। और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको किस तरह की और वीडियो देखना पसंद आएगा, ताकि मैं ला सकूँ आप लोगों के लिए। तो मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तभी के लिए टाटा।